मनुष्र के जीवन में हमेशा कुछ न कुछ उथल पुथल चलती ही रहती है इन सब का कारण हमारे ग्रह नक्षत्र भी होते हैं हमारी कुंडली के आधार पर हमारे ग्रह भी बदलते रहते हैं इससे हमें नुकसान के साथ कुछ फाइदा भी होता है आपको बता दें इन सबसे सूरे भगवान प्रमुख सूचक होते हैं क्योंकि सूरे देव के होते ही सरश्टी में दिन रात संभव हो पाता है लेकिन अब 13 जुलाई 2018 को पूरे 500 वर्षों के बाद सूरे गरड होने वाला है जिसके कारड कुछ राशियों के जीवन में विशेश बदलाव आएंगे ऐसा यूग 500 साल बाद बन रहा है जिसमें तीन राशियों की किसमत चमकने वाली है चली आपको बताते हैं उन तीन राशियों के बारे में आपको बता दें विथुन राशी आपका सूरे गरड के बाद किसी अपने खास परिवार या दोस्त से सुभह समाचार मिल सकता है आपका अपने जीवन साथी की तरफ चादा रोजहान और प्यार बढ़ेगा इस महा योग में इस राशी को धनलाब के योग बन रही है इनकी वदेश यात्रा भी हो सकती है कहीं से बड़ा ओफर आ सकता है नौकरी के योग बनेंगे सिंघ राशी सिंघ राशी के जातकों को धनलाब तो होगा ही साथ ही आपको जो अटका हुआ धन था वो भी आपका जरूर बापस आएगा आपको विशेश लाब होने के योग बनते नज़र आ रही है संतान की ओर से इनको शुब संकेत मिलते नज़र आएंगे आप कहीं धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं जिससे आपको लाब जरूर होगा मकर राशी 500 साल बाद बन रहे इस महा संयोग में मकर राशी के जातकों को बड़ा विशेश फायदा होने बाला है यह संयोग शुब होता दिख रहा है आपको बता दें संतान की ओर सो उनको सुखत समाचार मिलेगा इस योग के चलते कहीं यह लोग बाहर गोमने जा सकते हैं समय इनका अच्छा रहेगा नेक्स नाइन इस फ्रिच्वल से अकाश की रिपॉर्ट